अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 30 सितंबर 2024। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आप खूब आगे बढ़िए, आपकी प्रतिष्ठा बढ़े, सुख समृद्धि, ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा की वृद्धि हो और आपकी मनोरथ भगवान भोलेनाथ की कृपा से पूर्ण हो। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है तीन। तीन नंबर बड़ा महत्वपूर्ण अंक होता है। कहते हैं कि तीन नंबर खास तौर से जो तीन नंबर वाले लोग हैं उनका बाह्य व्यक्तित्व तो बहुत ही आकर्षक होता है। जो बाह्य व्यक्तित्व होता है आंतरिक व्यक्तित्व होता है। ऐसे लोग दिखावापन में विश्वास नहीं करते, क्वाल-, क्वालिटी लाइफ जीते हैं, दूसरों के लिए बड़े मददगार होते हैं, दूसरों से उनकी अपेक्षा भी वैसी ही रहती है। ये बड़े अच्छे मित्र होते हैं और अच्छे शत्रु भी होते हैं, लेकिन जब इनसे कोई शत्रुता करता तो छोड़ते नहीं हैं और मित्र का तो बड़े अच्छे से सम्मान करते हैं, अपने जाने भर में कोई रिश्ता खराब नहीं करते। तो देखा जाता है कालखंड इनके लिए काफ़ी अच्छा है। दूसरी बात यह है कि जो बृहस्पति से प्रभावित व्यक्ति होते हैं वो बड़े दूरदर्शी होते हैं, विजनरी होते हैं, उनका सेहत ठीक होता है, कई महत्वपूर्ण कार्य होता है। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये प्रथम छः महीने आपके व्यापार के लिए, रोजगार के लिए, नौकरी के लिए, धन के लिए काफ़ी अच्छा है। उत्तरोत्तर स्थिति आपकी काफ़ी मजबूत होगी, धन की स्थिति अच्छी होगी। पुनः आपका जुलाई, अगस्त, सितंबर उतार चढ़ाव का कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, परेशानियां आ सकती है। पुनः अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर जो अंतिम तीन महीने आपके लिए अच्छा आयात निर्यात होगा, विदेश जा सकते हैं और आपकी परेशानियां दूर होंगी। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें और अपनी गोपनीयता बरतें। उपाय क्या करना है, हनुमान जी की आराधना करें और गाय को रोटी गुड़ खिलाना न भूलें। अब आइए हम, अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 30 सितंबर 2024। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आप खूब आगे बढ़िए, आपकी प्रतिष्ठा बढ़े, सुख समृद्धि, ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा की वृद्धि हो और आपकी मनोरथ भगवान भोलेनाथ की कृपा से पूर्ण हो। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है तीन। तीन नंबर बड़ा महत्वपूर्ण अंक होता है। कहते हैं कि तीन नंबर खास तौर से जो तीन नंबर वाले लोग हैं उनका बाह्य व्यक्तित्व तो बहुत ही आकर्षक होता है। जो बाह्य व्यक्तित्व होता है आंतरिक व्यक्तित्व होता है। ऐसे लोग दिखावापन में विश्वास नहीं करते, क्वाल-, क्वालिटी लाइफ जीते हैं, दूसरों के लिए बड़े मददगार होते हैं, दूसरों से उनकी अपेक्षा भी वैसी ही रहती है। ये बड़े अच्छे मित्र होते हैं और अच्छे शत्रु भी होते हैं, लेकिन जब इनसे कोई शत्रुता करता तो छोड़ते नहीं हैं और मित्र का तो बड़े अच्छे से सम्मान करते हैं, अपने जाने भर में कोई रिश्ता खराब नहीं करते।
तो देखा जाए तो कालखंड इनके लिए काफ़ी अच्छा है। दूसरी बात यह है कि जो बृहस्पति से प्रभावित व्यक्ति होते हैं वो बड़े दूरदर्शी होते हैं, विजनरी होते हैं, उनका सेहत ठीक होता है, कई महत्वपूर्ण कार्य होता है। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये प्रथम छः महीने आपके व्यापार के लिए, रोजगार के लिए, नौकरी के लिए, धन के लिए काफ़ी अच्छा है। उत्तरोत्तर स्थिति आपकी काफ़ी मजबूत होगी, धन की स्थिति अच्छी होगी। पुनः आपका जुलाई, अगस्त, सितंबर उतार चढ़ाव का कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, परेशानियां आ सकती है। पुनः अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर जो अंतिम तीन महीने आपके लिए अच्छा आयात निर्यात होगा, विदेश जा सकते हैं और आपकी परेशानियां दूर होंगी। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें और अपनी गोपनीयता बरतें। उपाय क्या करना है, हनुमान जी की आराधना करें और गाय को रोटी गुड़ खिलाना न भूलें। अब आइए हम।